हुक्मरा सव्यफ्त हैं, खून गईब का पीने में, तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ, घायल भारत चीख रहा है, चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बू चोहान, केंद्रे रिजर पुलिस बल, आज सदन की राय से असहमत होते हुए, वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तूत करूँगी महोदय, दर्द हद से तब गुजरनी लगता है, जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवामा, 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर, और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के दरश् मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये, कि मानवा धिकारों के अनुपानला करते हुए, देश से उगरबाद और आतंग बात को समात किया जा सकता है, महोदय, आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी, हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आजकल फेहराने से जादा, म मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ, महोदय, तो उस दिन फट गया, जब बुड़ी मा अपने बेटे के चितरों को देखकर बोली कि साहब, आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे लेलू, महोदय, आज इन मानवा धिकारों के कार प्यार भी भरपूर गया, मांका सिंदूर गया, नन्यनोनी हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी-छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, महोदय, किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे जादा आवश्यक है, क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं, परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं, कि अपनी ड्यूटी पर खड़े कि वो किसे लगेगी, लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है, कि चाहे वो किसी निर्दोष को लगे या ना लगे, परन्तु किसी निर्दोष को नहीं लगनी चाहिए, यदि ऐसा हुआ, तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महोदे मानवाधिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना, कोई वीरता नहीं, एक आत्म हत्या है, क्योंकि महोदे, फूल को श्रिंगार दो, ये मुम्किन नहीं, और एक पथरवाजों से डरता है, क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली, अगर टार गेट को हिट नहीं भी करेगी, तो भी 400 मिटर तक जाएगी, और यदि इस बीच, वो किसी निर्दोश को लग गई, तो महोदे हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना प पर भी रोब डाला जा रहा है, अरे हमी तो बुनियाद हैं अंतरिक सुरक्षा की, और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है, महोदे, जब पुलवाम हमी 44 जवान सहीद हुए, 36 गड़ में 46 जवान सहीद हुए, तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमा सारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ, परन्तु जब JNU विस्पि ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे, अफजल हम सर्मिंदा हैं, जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं, तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्स में घर से अफजल निकलेगा, वो कोख नहीं पलने देंगे, जिस कोख से अफजल निकलेगा, उठो देश के वीर जवानों, तुम सिंग बन कर दहार दो, और एक तिरंगा जंडा उसका नहीया के सीने में गार दो, महोदै, अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते आतंगबाद और उग्रवास से कभी नहीं निप्टा जा सकता, महनवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालों, सीमा पर लड़ा नहीं जाता, चर्कों से शोलों के आगे, रामायर पढ़ी नहीं जाती, सीमा पर गोलों के आगे, धर्ती के घोर कोहां से को, एक सूरज ह ही हर सकता है, क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है, जैहिंचे भारत!